नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के Nagpur स्थित मुख्यालय सहित शहर के कुछ महत्वपूर्ण स्थानों की आतंकी संगठन जैश-ए-मोहम्मद द्वारा रेकी किए जाने की जानकारी सामने आई है। इसका खुलासा जम्मू कश्मीर पुलिस द्वारा पकड़े गए एक संदिग्ध युवक ने की है। यह जानकारी के बाद शहर के सभी महत्वपूर्ण ठिकानों पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। यह जानकारी देते हुए Nagpur के पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने बताया कि दरअसल जम्मू एंड कश्मीर में पुलिस ने एक संदिग्ध युवक को पकड़ा है। जब केंद्रीय सुरक्षा एजेंसियों ने युवक से पूछताछ की तो उसने बताया कि वह जुलाई महीने में Nagpur में आया था और यहाँ दो दिन तक रहा। इस दौरान उसने Nagpur शहर के कई संवेदनशील ठिकानों के फोटो लिए। केंद्रीय जांच एजेंसियों द्वारा इसकी जानकारी Nagpur पुलिस से साझा की गई थी। इसके बाद शुक्रवार को पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार द्वारा इन सभी संवेदनशील स्थानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। पुलिस कमिश्नर ने बताया कि आरएसएस मुख्यालय परिसर और उसके आसपास फोटोग्राफी और ड्रोन को उड़ाने पर भी रोक लगा दी गई है। इसी तरह से अन्य अहम ठिकानों को लेकर भी सावधानी बरती जा रही है। सभी संवेदनशील स्थानों पर अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किए गए हैं। महामेट्रो ने शुरुआत से ही अनोखे निर्माण कार्य किए हैं और शहर के विकास में अमूल्य योगदान दिया है, जिनमें वर्धा मार्ग पर double decker flyover, Anand talkies स्थित बैलेंस कैंटिलीवर, सीताबर्डी जैसे भीड़भाड़ वाले परिसर में तैयार किया गया इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन व zero mile freedom park metro station. शहर में आधुनिक निर्माण कार्य कर शहर को एक नई पहचान दी है। इनमें और बढ़ोतरी करते हुए कामठी मार्ग पर गड्डी गोदाम गुरुद्वारा पर चार मंजिला पुल तैयार करने के लिए विशालकाय लोहे का स्ट्रक्चर तैयार किया गया है और गुरुद्वारा के निकट यह लोहे का स्ट्रक्चर बिठाने का कार्य शुरू है। महत्वपूर्ण बात यह है कि भारी भरकम लोहे का स्ट्रक्चर बुट्टीबोरी एमआईडीसी में तैयार किया गया है और सड़क मार्ग से बुट्टीबोरी से गड्डी गोदाम तक ट्रेलर की सहायता से लाया गया। यह स्ट्रक्चर प्रथमतः बुट्टीबोरी में खड़ा किया गया और यहाँ का कार्य पूर्ण होने के पश्चात इस स्ट्रक्चर को डिसमेंटल कर सड़क से गड्डी गोदाम लाया जा रहा है। लोहे का स्ट्रक्चर बुट्टीबोरी में खड़ा करने के दौरान 250 टन क्षमता की दो क्रेनों का उपयोग किया गया था। गड्डी गोदाम में उसे खड़ा करने के लिए 500 टन और 300 टन वजन क्षमता की क्रेन गर्डर लगाई गई है। हाल ही में international association of Lions club ने लोंडे ज्वेलर्स के साथ मिलकर बिशप कॉटन ग्राउंड पर फैशन शो का आयोजन किया, जिसमें ग्लैमर की दुनिया का ख्वाब रखने वाले युवा और महिलाओं को उनके सपनों की ओर उड़ान भरने का अवसर दिया गया। इस फैशन शो का आयोजन विधि झा और इवेंट डायरेक्टर कुमार के साथ मिलकर किया गया। इस शो के आयोजन का मकसद यही था कि ग्लैमर की ओर कदम रखने वाले युवा और महिलाओं को अवसर मिले और भारतीय फैशन के प्रति और भी लोगों का प्यार और उत्साह बढ़े। दुर्गेश दीक्षित, संपदा पंडित कुलकर्णी, मेकअप आर्टिस्ट अर्चना राठौर तथा उनकी कॉस्ट्यूम डिजाइनर टीम पूजा लिबास इस फैशन शो के मुख्य अतिथि थे। राजेंद्र सिंह बग्गा, जयप्रकाश गुप्ता, राजेश लोंडे और पिंकी खानोरकर थी। आयोजक विधि झा ने सभी का आभार माना।
दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय Nagpur तथा राजीव गांधी राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रबंधन संस्थान Nagpur के संयुक्त रूप से राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा जागरूकता मिशन के अंतर्गत बौद्धिक संपदा अधिकार, पेटेंट और डिजाइन प्रक्रिया पर एक दिवसीय राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया। मुख्य वक्ता पूजा मौलिकर, पेटेंट और डिजाइन परीक्षक, पेटेंट कार्यालय आरजीएन आईपीएम Nagpur में कार्यरत है। Nagpur भारत में एकमात्र केंद्र सरकार का राष्ट्रीय आईपीआर प्रशिक्षण संस्थान है। उन्होंने संस्थान द्वारा पेश किए जाने वाले विभिन्न पाठ्यक्रमों पर एक अद्भुत पीपीटी प्रस्तुत दी और छात्रों को बौद्धिक संपदा के अधिकारों की विभिन्न बारीकियों के बारे में जानकारी दी। संस्थान आम जनता के लाभ के लिए पाठ्यक्रम और अन्य आवश्यकताओं के साथ मदद करने के लिए तैयार है। डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार, प्रिंसिपल, दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय, Nagpur ने अपने स्वागत भाषण में छात्रों को बौद्धिक संपदा अधिकारों की मूल बातें और जागरूकता के बारे में अवगत कराया। इसके बारे में उत्साह बहुत कम उम्र से बनाया जाना चाहिए। कार्यक्रम की सफलता के लिए आयोजन सचिव डॉक्टर सुजाता चक्रवर्ती ने कड़ी मेहनत की। डॉक्टर मुग्धा देशपांडे ने कार्यक्रम का संचालन किया। आईसीएआई के डब्ल्यूआईआरसी की Nagpur शाखा ने हाल ही में युवा सदस्य गाइडेंस कार्यक्रम के तहत व्यावसायिक और नेटवर्किंग दिशा निर्देशों पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया। इस आयोजन का मुख्य आकर्षण यह था कि इसे सीए कपल सदस्यों के लिए डिजाइन किया गया था और व्याख्यान सीए कपल सदस्यों द्वारा ही दिया गया। वहीं सीए कपल मेंबर्स के लिए सीए कपल कार्निवाल कॉन्टेस्ट भी आयोजित किया गया था। आपका नेटवर्क आपका नेटवर्थ है। Nagpur शाखा के अध्यक्ष सीए साकेत बागड़िया ने टिप्पणी देते हुए कहा, विभिन्न व्यावसायिक क्षेत्रों में विविधीकरण के साथ व्यक्तिगत छोटी फर्मों के लिए विशेषज्ञता की आवश्यकताओं को पूरा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। व्यावसायिक क्षमताओं को बढ़ाने और बड़े कार्यों को एक साथ करने के लिए सीए सदस्यों को नेटवर्किंग मॉडल में प्रवेश करने में सक्षम बनाने के लिए नेटवर्किंग दिशा निर्देश जारी किए हैं। अध्यक्ष ने बताया कि यह एक स्वागत योग्य कदम है और उन्होंने सदस्यों से अधिक से अधिक लाभ उठाने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि कोविड के समय में पेशेवर और निजी जीवन में संतुलन का महत्व और भी महत्वपूर्ण हो गया है। Nagpur महानगर पालिका स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर ने निर्देश देते हुए कहा कि निगम के राजस्व को बढ़ाने के लिए चालू वित्त वर्ष की समाप्ति यानी 31 मार्च से पहले सभी विभागों को कर संग्रह के टारगेट को संबंधित अधिकारियों को जल्द से जल्द पूरा करना होगा। उन्होंने नागरिकों से समय पर कर भुगतान करने की भी अपील की। शुक्रवार को जलापूर्ति विभाग, बाजार विभाग, विज्ञापन विभाग एवं नगर नियोजन विभाग की वसूली को लेकर स्थायी समिति अध्यक्ष के कक्ष में बैठक हुई। इस अवसर पर सब इंजीनियर श्रीकांत वाईकर, मनपा बाजार अधीक्षक श्रीकांत वैद्य, ओसीडब्ल्यू के महाप्रबंधक अमोल पांडेय उपस्थित थे। स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर ने पानी के बिल के संबंध में नागरिकों की शिकायतों के संबंध में अधिकारियों को जानकारी दी। साथ ही बढ़े हुए पानी बिल प्राप्त करने वाले नागरिकों का पानी का बिल चेक कर राशि कम करने का निर्देश दिया। उन्होंने यह भी कहा कि अगर यह योजना लागू की जाती है तो निगम के खजाने में पंद्रह करोड़ रुपए तक के अतिरिक्त टैक्स जमा हो सकती है।
इस समय स्थायी समिति के अध्यक्ष ने जलापूर्ति विभाग, बाजार विभाग, विज्ञापन विभाग एवं नगर नियोजन विभाग की वसूली की समीक्षा की। सतयुग में तप से, त्रेता में यज्ञ से, द्वापर में दान से जो फल मिलता है तथा कलयुग में केवल राम नाम स्मरण से ही फल की सहज प्राप्ति हो जाती है। राम नाम के जप से जीव की जन्म जन्मांतर की समस्त व्याधियां दूर हो जाती है और प्रभु शरण की प्राप्ति हो जाती है। श्री राम का नाम जीवन का आधार है। भगवान राम का नाम एक बार अंतरात्मा से निकल जाए तो व्यक्ति का जीवन सफल हो जाता है। व्यक्ति जब भगवान के चरणों से लिपट जाता है तब वह निर्भय हो जाता है। हर जगह राम नाम की महिमा का गुणगान है। राम सिर्फ एक नाम नहीं है, राम नाम तो सबसे बड़ा मंत्र है। संसार चल ही राम के नाम से रहा है। राम तो अविनाशी है। दुनिया इधर से उधर हो जाए, सब कुछ बदल जाए, पर श्री राम का नाम जैसा का वैसा ही सदा बना रहेगा। उक्त आशय के उद्गार मानकापुर के प्राचीन शिव मंदिर में चित्रकूट धाम निवासी राजन महाराज ने भक्तों से संगीतमय श्री राम कथा के दौरान कहे। श्री राम कथा का आयोजन अखंड भारत विचार मंच की ओर से किया गया है। हाल ही में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पश्चिम Nagpur के खिदमत खल्क टीम के कार्यकर्ता और पदाधिकारियों ने गरीब और ज़रूरतमंद लोगों में कंबल, स्वेटर, जैकेट, कपड़े और बर्तन वितरण किया। इस नेक कार्य के सफलतार्थ मोहम्मद जफर सोलंकी, एहतेशाम अली, रियाज शेख आदि कार्यकर्ताओं ने बहुत प्रयास किया। ज़रूरतमंद लाभार्थियों ने इन कार्यकर्ताओं के योगदान और नेक कार्यों की सराहना की। आम आदमी पार्टी के विदर्भ संगठन मंत्री आकाश सफेलकर विदर्भ के सभी तहसील पर युवाओं को आम आदमी पार्टी से जोड़कर युवाओं को राजनीति के महत्व का संदेश दे रहे हैं। देश में वोट डालने वालों की संख्या औसत साठ प्रतिशत है। देश का युवा राजनीति को दलदल मानकर चुनाव प्रक्रिया में भरोसा नहीं करता है और हिस्सा नहीं लेता है। फलस्वरूप वह राजनीतिक प्रक्रिया में हिस्सा नहीं लेता है। लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की ईमानदारी सरकार ने राजनीति की परिभाषा ही बदल दी है। आम आदमी पार्टी की दिल्ली में तीसरी बार जोरदार जीत हुई है और अब आम आदमी पार्टी गुजरात, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा यह सभी राज्यों में विधानसभा के उम्मीदवार खड़े कर रही है। एक सर्वेक्षण के अनुसार कई राज्यों में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने की संभावना है। महाराष्ट्र में भी महानगर पालिका के चुनाव सामने है। इस बात को देखते हुए विदर्भ के संगठन मंत्री आकाश सफेलकर पूरे विदर्भ में दस हजार युवाओं को जोड़ने के लिए युवा जोड़ो अभियान चला रहे हैं। आकाश से बातचीत पर उन्होंने अपने अभियान के बारे में बताया कि राजनीति में युवाओं का बहुत बड़ा स्थान है। दरअसल भारत युवाओं का देश है, अतः राजनीति में युवाओं की सक्रिय भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण साबित हो सकती है।
आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी nagpur शहर कार्यकारिणी की महत्वपूर्ण बैठक में पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रफुल्ल पटेल ने गणेशपेठ स्थित पार्टी कार्यालय में पार्टी के तमाम पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं एवं स्थानीय नागरिकों को संबोधित किया। पार्टी कार्यकर्ताओं और नागरिकों से पक्ष संगठन तथा विविध स्थानीय समस्याओं पर चर्चा करते हुए उन्होंने भरोसा दिलाया कि पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ अब कोई भी अन्याय नहीं होगा। आगामी मनपा चुनाव के लिए राकांपा nagpur शहर ने पूरे शहर में अपनी ताकत झोंक दी है ताकि भविष्य में पूरी सीटों पर लड़ा जा सके। साथ ही साथ ये भी भरोसा दिलाया कि विधानसभा चुनाव में nagpur शहर में राकांपा का उम्मीदवार शत प्रतिशत बहुमत से चुन कर आएगा। कार्यकारिणी की बैठक में उपस्थित पूर्व मंत्री रमेश चंद्र बंग ने भी जल्द से जल्द मनपा चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं से कमर कसने की बात कही और ज्यादा से ज्यादा मनपा में सीटों पर जीत दर्ज कराने का भरोसा दिलाया। राकांपा शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे ने nagpur शहर राकांपा के कार्यकर्ताओं की समस्याओं को प्रफुल्ल पटेल के सामने रखा। पटेल ने इन समस्याओं को सुलझाने का भी आश्वासन दिया। बैठक में पूर्व विधायक राजेंद्र जैन, सुबोध मोहिते, शेखर सावरबांधे, रमेश फुले आदि उपस्थित थे। हाल ही में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी nagpur शहर कार्यकारिणी की एक महत्वपूर्ण बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में प्रमुख रूप से पूर्व केंद्रीय मंत्री व राज्यसभा सदस्य प्रफुल्ल पटेल, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध मोहिते, nagpur शहर निरीक्षक राजेंद्र जैन, महाराष्ट्र प्रदेश कार्यकारिणी के महत्वपूर्ण पदाधिकारी उपस्थित थे। इस अवसर पर nagpur शहर उपाध्यक्ष शिव बेंडे को मध्य nagpur विधानसभा क्षेत्र के निरीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया। आगामी महानगर पालिका चुनाव को ध्यान में रखते हुए ये नियुक्ति महत्वपूर्ण मानी जा रही है। शिव बेंडे दरअसल हलबा समाज से आते हैं। अपनी नियुक्ति पर बेंडे ने nagpur शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे, युवा नेता सलील देशमुख, रमन ठक्कर, nagpur शहर प्रवक्ता संतोष सिंह, श्रीकांत घोगरे का आभार माना है। उन्होंने पार्टी को मजबूत करने और पार्टी के विस्तार के लिए कार्य करने का भी आश्वासन दिया।
महात्मा फुले मागास वर्गीय शिक्षण संस्था की ओर से धम्मदीप बुद्ध विहार में स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया। क्षेत्र के लोगों को आसानी से स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने के उद्देश्य से आयोजित किए गए इस निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर में मरीजों की जांच विशेषज्ञ डॉक्टरों ने की और जरूरत के हिसाब से दवाओं का भी वितरण किया गया। इस दौरान संस्था के अध्यक्ष व कांग्रेस सेवादल प्रदेश सह सचिव राजकुमार गेडाम, छाया भीमटे, चंद्रशेखर गेडाम, रजनी खोबरागड़े, प्रज्ञा खांडेकर, शंकर चौरे, भारती खैरे सहित अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। कामठी रोड खैरी ग्राम पंचायत परिसर पर दिल्ली पब्लिक स्कूल में 15 से 18 वर्ष तक के बच्चों को शुक्रवार को टीके लगाए गए। बच्चे पूरे उत्साह के साथ स्कूल में टीका लगवाने पहुंचे। बच्चों ने पहुंचकर अन्य बच्चों को भी प्रेरित किया। विद्यार्थियों का कोविड वैक्सीनेशन सरकार द्वारा तय सुरक्षा नियमों एवं कोविड प्रोटोकॉल के तहत किया गया। छात्रों को सरकारी अस्पताल से आए चिकित्सा कर्मियों की टीम द्वारा टीकाकरण किया गया। इस अवसर पर जिला परिषद सदस्य मोहन माकड़े, खैरी ग्राम पंचायत के सरपंच मोरेश्वर कापसे उर्फ बंडू, खसरा ग्राम पंचायत के सरपंच रविंद्र पारधी, गुमती प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के doctor Rahul, doctor Moon, Sangeeta Umate, Sunita Neware, Vaishali Gununde सहित school principal, teaching non teaching staff व विद्यार्थीगण उपस्थित थे। कामठी तालुका अंतर्गत टेमसना ग्राम पंचायत स्थित टेमसना कॉलेज एवं श्री सौरभ चांभारे कॉलेज व टेवसना ग्राम पंचायत के संयुक्त तत्वावधान में 15 से 18 वर्ष तक के बच्चों को शुक्रवार को कोविड टीके लगाए गए। टीकाकरण अभियान में बच्चों ने उत्साहपूर्वक टीका लगवाया। उल्लेखनीय है कि टेमसना ग्राम पंचायत सरपंच व कामठी कृषि उत्पन्न बाजार समिति के सभापति अनिकेत शाहने, आरोग्य सेविका विमल चौरते, आशा स्वयं सेविका शालिनी कृपाले, वर्षा येवले, परिचारिका Antakala Lokhande, computer operator Damini Shahane, school प्राचार्य Murme sir, Bhoyar sir, Nimbalkar sir, Meshram sir, Aswale sir, Barapatre sir, Ghodke sir, Chaudhari madam, Manisha Chaudhari, Bhakare madam, Sanjay Tirode सहित अन्य गणमान्य व्यक्तियों ने टीकाकरण अभियान के सफलतापूर्वक संचालन करने में सहायता की। जिले में एक बार फिर कोरोना ने हाथ पांव पसार लिया है। तीसरी लहर का आगमन होने वाला है। कोरोना तांडव पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन ने ठोस कदम उठाए हैं। इसी कड़ी में Nagpur के जिलाधिकारी आर विमला ने हाल ही में रामटेक उपमंडल कार्यालय में रामटेक तालुका में कोरोना संक्रमण के खिलाफ अमल में लाई जा रही उपायों की समीक्षा की। उन्होंने रामटेक तालुका में कम टीकाकरण दर पर चिंता जताई और टीकाकरण के लिए नागरिकों में जागरूकता पैदा करने और नियमों का पालन न करने और बगैर मास्क के घूमने वालों पर कार्रवाई करने के निर्देश दिए। प्रशासनिक अधिकारियों ने उपजिला अस्पताल गांधी चौक स्थित Covid centre, Eklavya public school का निरीक्षण कर तैयार रहने का आदेश दिया। मनसर में सरकारी फेयर प्राइस शॉप का भी निरीक्षण किया गया। जिलाधिकारी की समीक्षा सभा में उपविभागीय अधिकारी वंदना सौरंगपते, तहसीलदार बाला साहेब मस्के, उपविभागीय पुलिस अधिकारी राजेंद्र चौहान, चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर प्रकाश उजगरे, पुलिस निरीक्षक प्रमोद मकेश्वर, सहायक पुलिस निरीक्षक विवेक सोनवणे, नगर परिषद के मुख्याधिकारी समूह विकास अधिकारी आपूर्ति निरीक्षक आतिश जाधव, नगर परिषद के प्रशासनिक अधिकारी राजेश सवालाखे सहित अन्य अधिकारी एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। रामटेक तालुका के कुछ गांवों में कोरोना के सत्रह नए मामले दर्ज किए गए हैं। कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए रामटेक नगर प्रशासन ने पुलिस के सहयोग से शहर में मास्क न पहनने वालों पर कार्रवाई करना शुरू कर दिया है। रामटेक तहसील में कुल सत्रह नए रोगियों की पहचान की गई है। तीन सीतलवाड़ी में, दो मनसर में, दो नगरधन में और दो मूसेवाड़ी में। स्थानीय नगर पालिका प्रशासन ने इस समस्या से निपटने के लिए पुलिस की मदद ली। दस्ते ने बुधवार को गांधी चौक और बस स्टैंड चौक पर बिना मास्क पैदल चलने वालों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की। हर एक से दो सौ रुपये जुर्माना वसूल किया गया। प्रशासन ने नए मरीजों के संपर्क में आए हर व्यक्ति की जांच करने के साथ साथ मरीजों का इलाज भी शुरू कर दिया है। वहीं प्रशासन ने नागरिकों से घर से बाहर निकलते समय नियमित रूप से मास्क पहनने, सामाजिक दूरी के नियम का पालन करने और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करने की अपील की है। रामटेक शहर के महात्मा गांधी चौक पर मास्क नहीं पहनने वालों के खिलाफ प्रशासन द्वारा जुर्माना लगाने की कार्रवाई में प्रशासनिक अधिकारी राजेश सवालाखे, गोविंदा तुपट आदि शामिल हुए। पिछले छह दिनों से घर के चक्कर काट रहे मानसिक रोगी बंटी को सावनेर के समाजसेवी युवक हितेश बंसोड़ के प्रयास और सोशल मीडिया के माध्यम से घर वापस पहुंचने में मदद मिली। चार पांच दिन पहले रात को भंसाली तकली से हितेश बंसोड़ ने देखा कि उनके गांव में एक अजनबी आया है। अपनी मानसिक बीमारी के कारण वह अपनी पहचान स्पष्ट रूप से प्रकट नहीं कर पा रहा था। अतः उसे उसके घर पहुंचाने तथा उसकी पहचान हेतु बंटी का एक वीडियो बनाया गया और इसे Nagpur और अन्य स्थानों पर हितेश ने अपने सभी दोस्तों के साथ साझा किया। इसी वीडियो की सहायता से बंटी को उसके घर पहुंचाने में सहायता मिली। हिरेश बंसोड़ तथा उसकी संस्था हित ज्योति फाउंडेशन को बेहद खुशी है कि बंटी को उनके छोटे से प्रयास के कारण फिर से उसके घर वापस जाने को मिला है और सोशल मीडिया के सहयोग से ये कठिन कार्य संभव हो सका है। हितेश बंसोड़ तथा हित ज्योति फाउंडेशन के कार्यकर्ता जब बंटी को जरीपटका थाने ले गए तो उसके माता पिता उसे देखकर खुशी के मारे रोने लगे। उन्होंने कहा कि आखिर लड़का कैसा भी हो, उसके माता पिता उसे बहुत प्यार करते हैं। केंद्र सरकार की राष्ट्रीय परिवार वित्त योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2021-2022 के तहत 28 लाभार्थियों को प्रत्येक व्यक्ति बीस हजार रुपए के हिसाब से कुल मिलाकर पाँच लाख साठ हजार रुपए के चेक वितरण समारोह का आयोजन रामटेक तहसील कार्यालय के सभागार में किया गया। इस अवसर पर रामटेक विधानसभा क्षेत्र के विधायक एडवोकेट आशीष जायसवाल के हाथों धनादेश लाभार्थियों को प्रदान किए गए। इस अवसर पर तहसीलदार बाला साहेब मस्के, संजय गांधी निराधार योजना के रामटेक तालुका अध्यक्ष विवेक तुरक, समिति के सदस्य देवानंद वंजारी, सागर लोंढे, सुंदर खड़से, गजानन ढोरे, संजय गांधी निराधार योजना के नायब तहसीलदार श्रावण पाटिल, रति राम रघुवंशी, धीरज बागड़े सहित लाभार्थी बड़ी संख्या में उपस्थित थे।
अनाथों की माता के नाम से प्रसिद्ध समाज सेविका सिंधुताई सपकाल को विभिन्न संगठनों द्वारा रणाला ग्राम पंचायत में पंकज मंगल कार्यालय चौक पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम में जनहित वाहिनी के मार्गदर्शक उदय सिंह यादव, अध्यक्ष श्रावण केलझरकर, सचिव फिरोज खान, समाजसेवी पंकज साबले, दिव्यांग बहुउद्देशीय संस्था अध्यक्ष बॉबी महेंद्र, युवा चेतना मंच दत्ता शिर्के, महेश महाडिक, जाख माता बहुउद्देशीय संस्था अध्यक्ष प्रदीप सपाटे, ग्राम पंचायत सदस्य मनोज धानोरकर, अशोक ठाकरे, स्वप्निल फुकटे, पंकज बड़घे, मेजर किशोर महेंद्र, अकराम खान, मुकेश बड़गे, संजय घुगुसकर, मारुति, आशीष निंगोटे सहित अन्य गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।